सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर ले जीएसटी इनकम टैक्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello everyone, welcome to our YouTube channel. जैसे कि डिपार्टमेंट ने बताया था कि नए Income Tax Portal पे नए फीचर भी लाए जाएंगे, तो उसी के रिगार्डिंग आज का हमारा वीडियो है। 26AS का नाम तुमने सुना ही होगा, जिसमें हमारे सारी इनकम की डिटेल आती है, टीडीएस और टीसीएस जो भी डिडक्ट हुआ है। 26AS आज के दिन नए पोर्टल पे हमें देखने के लिए लॉगिन के बाद ई फाइल और व्यू फॉर्म 26AS पे क्लिक करने के बाद हमें 26AS मिल जाएगा। अब बात रही चेंज क्या हुआ, तो गवर्नमेंट ने एनुअल इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, एक नई रिपोर्ट नए पोर्टल पे अपडेट की है। हालांकि अब तक ये कम्प्लीटली वर्किंग में नहीं आई है। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा pending action, compliance report, e campaign. E campaign पे जाने के बाद प्रोसीड और बैक का दो ऑप्शन मिलेंगे, तो हमें प्रोसीड करना है और यहाँ पे ओके। सबसे फर्स्ट जो कॉलम आ रहा है एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट, साथ में लिखा रहा है बीटा। बीटा का मीनिंग है कि ये अभी टेस्टिंग स्टेज पे है, अब तक ये फाइनल नहीं हुआ है, ना ही अप्लीकेबल हुआ है, लेकिन पोर्टल पे अपडेट हो रहा है, तो मीन ये आज नहीं तो कल ये अप्लाई हो जाएगा और बीटा से ये एक्टिव हो जाएगा। तो गवर्नमेंट पहले इसको टेस्टिंग मोड में चेक कर रही है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह की विंडो अपीयर होएगी। आज के दिन ये केवल 1920 के लिए ही बीटा मोड चल रहा है और ये शो कर रहा है annual information statement summary, annual information statement form 26AS। ये 26AS का नया वर्जन रहेगा या अपडेटेड वर्जन रहेगा फ्यूचर में। यहाँ पे समरी मिल जाएगी, यहाँ पे एक्चुअल 26AS मिल जाएगा और इसको हम डाउनलोड कर सकते हैं as PDF, as consolidated feedback PDF। तो एक ही बात है, हम AIS 26AS PDF में डाउनलोड कर लेते हैं। कुछ इस तरह का ये फॉर्म रहता है। पार्ट ए में PAN number, Aadhaar number, name, DOB, mobile number, email ID और एड्रेस, ये अपडेट होएगा। बी में डिटेल आएगी इनकम की। बी वन में income relating to tax deducted और कलेक्टेड एट सोर्स, टीडीएस या टीसीएस जो डिडक्ट हुआ है। रिसिप्ट फ्रॉम प्रोफेशन, प्रोफेशन में विद सेक्शन 194J और सेक्शन का डिटेल भी 26AS में सेक्शन आता है, डिटेल नहीं आती, तो इसमें ब्रीफली उसको बताया भी गया है कि इस सेक्शन में कौन सी इनकम या कौन सी कैटेगरी ऑफ इनकम इसमें फॉल करती है और अमाउंट। बी टू में information relating to specified financial transaction. अब स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन क्या होता है, कुछ स्पेसिफाइड मॉनेटरी लिमिट गवर्नमेंट ने फिक्स कर रखी है, अगर उनको क्रॉस करते हैं तो बैंक उसकी रिटर्न फाइल करती है, गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करते हैं और फिर सरकार की तरफ से नोटिस आता है कि आपने सेविंग अकाउंट में 10 लाख से ऊपर कैश डिपॉजिट कराया, आप ये कैश कहाँ से लेके आए, क्रेडिट कार्ड में 2 लाख से ऊपर की आपने पेमेंट की तो आपकी इनकम का प्रूफ दो कि आप इनकम कहाँ से लाए। तो इस तरह की डिटेल एसएफटी में आती है। थर्ड है पेमेंट ऑफ टैक्स, जो हमने टैक्स पे किया सेल्फ असेसमेंट।
सबसे अच्छा जो स्टेप लिया है information relating to demand and refund. या कुछ लोगों को ये नहीं पता कि इनकम टैक्स की डिमांड आज के दिन उन पर पेंडिंग है, तो अब ये इन्फॉर्मेशन 26 AS या एनुअल इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट के थ्रू वो चेक कर सकता है। यहाँ पे डिमांड आ जाएगा फर्स्ट कॉलम में, सेकंड में refund. And B five information relating to pending proceeding, अगर कोई केस या असेसमेंट वगैरह चल रही है और पेंडिंग है तो उसकी डिटेल बी फाइव में मिल जाएगी, और अगर कंप्लीट हो गई असेसमेंट तो बी सिक्स में, और कुछ अदर इन्फॉर्मेशन यहाँ बी सेवन में हमें मिल जाएगी। लाइक बैंक में हमने फॉर्म फिफ्टीन जी डिपॉजिट करा दिया तो बैंक टी डी एस डिडक्ट नहीं कर रहा, लेकिन इन्फॉर्मेशन जरूर फीड करेगा कि इस पैन नंबर पे हमें इतना इंटरेस्ट पे किए, तो वो डिटेल बी सेवन में मिल जाएगी। अब ये आगे बता रहा है B one two B seven जो भी डिटेल है उसकी फर्दर डिटेल क्या रहेगी, तो पैन नंबर कहाँ कहाँ से कितना टी डी एस मिला है, तो बी वन से बी सेवन तक का समरी हमें अपेरेंटली मिल गया। उसके बाद कंप्लीट डिटेल हमें नीचे के फोल्डर में मिल जाएगी। तो ये 26 AS का नेक्स्ट वर्जन या अपडेटेड वर्जन हम कह सकते हैं, और जिसमें इंफॉर्मेशन पहले से बहुत ज़्यादा दी गई है। इवन टैक्स पेयर को डिमांड का भी पता चल रहा है, प्रोसीडिंग भी 26 AS में शो हो जाएगी। और आज के दिन ये बीटा मोड मान लो ट्रायल वर्जन 19-20 फाइनेंशियल ईयर के लिए अवेलेबल है, तो जल्दी ये टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी और ये करंट ईयर के लिए भी अप्लाई हो जाएगा। तो नए Income Tax Portal पे एक और नई चीज़ आ रही है जो जल्द ही ट्रायल से अप्लाई हो जाएगी। इसी साथ मैं वीडियो को एंड करूंगा। Thank you.